कि यह पूछ रहें गुरूजी जो राथ को ड्रीम से रहाते हैं उसको हम लोग किस तरह से रोक सकते हैं कि क्या आते हैं ड्रीम सपने जो आते हैं उसको सपने आते हैं तो भगवान ने बताया है कि अगर रात्री में बुरेखपना आते हैं कि वो मित्रीखावना का अभ्यास करके सौना अग तो नहीं आएं और यह सपनों का बुद्ध दम्म में क्या मत्त्राइब तो इसके बारे में क्या वोले तो इसना है कि बहुत्वान के पुरुवत से भी स्वपन विद्या थी स्वपन विद्या के जानका रहते हैं वह एक्जैटली बता पाएंगे सारी भारत देश की विद्या थी भिनन भिनन तरह की लेकिन उनके पर्फेक्शन वाले आचार होने चाहिए वही बता सकते हैं लेकिन बाकी ऐसा भगवान के टिपिटअक में स्वपनों के वारे में ऐसा विशेश नहीं बताया गया घिवल भगवान को जो पांश वपन आये या जो जन्मा के समय जैसा हुआ था वो एक अलग बात है वो ब्राह्मनों ने बताए थे उसका जो भी परिणाम थे और गुरुजी ओनी क्या जो पर दागे यहां नहीं यह लिया ना तो ने शाम को लीए है मने आट से नौ मैं जातक में जातक कर? अब वो जातक में आता है पारिये अच्छा फ्रेक है अश्वीन का कुछ प्रश्न है प्रणाम गुरुजी जैसे आपने बताया था जातक में उल्लेक आता है कि बोधी सत्व का जन्म होता है तो वह अपायगति में आते हैं तो बोधी सत्व का जन्म भी अपायगति अपायगति मतलब बोधी सत्व को सभी योनियों में जाना पड़ता है लेकिन वहां जाकर भी वह वहां पर भी वह राजा के रूप में रहते हैं वह बोधी सत्व का एक मात्रा उद्देश लेता है कि जिस किसी योनी में जाए तो वो अपने जाती के हित और सुख के लिए काम करते यदि मान के चले वो बंदर की योनी में गए तो बंदरों का कैसे हित सुखो उसके लिए प्रयत्न करते थे वे जैसे सिगाल की योनी में गए तो सिगालों का राजा बन के रहे और सिगाल में जब दुख आता है तो उ बोधी सत्व रहते हैं वहां हीन प्रानी के रूप में नहीं लेते वो बड़े रहते हैं हर चाहे वो पशुयोनी में भी रहे और उनको जाना ही पड़ता है चुकि वे बोधी सत्व है उनका एक मात्र लक्ष है लोगों को दुख्ष से मुक्त करना केवल जो बोधी सत्व होत जिए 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 कोई प्रॉब्लम आ रही है कुछ भी है तो हम यह जाने कि मार का ही रोल है मारी प्रॉब्लम कर रहे हैं जी बिलकुल जी बिलकुल पुछनीती आज हम लोग बोध गया जा रहे हैं तो बोध गया में भगवान की धातू होगी ना भगवान की धातू बोधिवरुक्षा है बोधिवरुक्षा है आप जान करेंगे तब आपको पता चले जो आप कह रहे थे वह भी वापे होंगे अजिए आप तो बहुवान को ग्यान पराफ्त हुआ है वाइस थोड़ा से शाइद ब्रेकूल कुछ गड़बड है कुछ गड़बड है कुछ गड़बड है कुछ गड़बड है अब आवाज आ रहा है यहां पूछा गया है कि गुरुजी कभी-कभी मैत्री फ्लो नहीं होती है क्या करें राजश्री पूछ रही है कोई बात नहीं जैसा है वैसा हमें मैत्री का अभ्यास करना है मैंने वह आवश्यक नहीं कि मैत्री का हमेशा फ्लो बना रहें जैसा भी हम वर्बली भी कर सकते सारे प्राणी सुख्यों सबका भला हो सबका मंगलो इस तरह से मैत्री करते रहना चाहिए उसकी चिंता नहीं करना है कि फ्लो होगा तभी मैत्री करेंगे प्रती दिन हमको मैत् और पुछ प्रश्ण इदर आये हैं में पास में इसमें पूचा गया कि भगवान बुद्द का बच्पन कैसा था बच्पन बहुत है आप आपको दिया गया है भगवान का जन्म की स्प्रकार हुआ और बच्पन कैसा बीता वो सारी स्टूरियाज है इगत्पुरी ने एक सुंदर किताब निकाली है बुद्ध चरित्र नामावली अब बच्पन से लेके महापरिनिर्वान तक धेर सारी कथा यह चित्र सहीत है वहां आप पढ़्ड़े अब प्रिया पूछ रही है वह मैं आपको अन्म्यूट करता आप पूछ लो डिरेक्टली कि अ कि करो अ कि कि हलो प्रिया पूछो अजी आ रही जो पगोड़ा सेल्स होते हैं हमें जब भी हम जब हम ध्यान के लिए जाते हैं तो हम घर पे भी उतना ही पावरफुल ध्यान कर सकते हैं अगर पगोड़ा नहीं है तो हम उसको घर पे ही रहके कैसे अभ्यास करें नहीं पैगोड़ा एक अलग चीज है पैगोड़ा तो घर में नहीं हो सकता और सेल सेल जैसा आप अपना एक सेंबल नहीं सेपरेट रूम बना लीजे और वहां बैठके ध्यान करें तो एक आपका शुन्यागार सेल टाइप हो जाएगा लेकिम पैगोड़ा की बात घर पे संभाव नहीं है तो बेनेफित ऊतना ही होगा क्या जितना हम पगोड़ा में बैठके धियान करें तो घर में करते हैं और एक विपस्टना केंदरा में करते हैं या कहीं भी करते तो अलग अलग तो रहेगा है क्योंकि सेंटर का जो आतावरन होता है, सारा ध्यान युपत रहता है, सारे लोग तपते रहते हैं, घर में हम अकेले करते हैं, तो उसमें अलग-अलग होता है, क्योंकि समग गानंग तपो सुको, सब मिल के ध्यान करना एक अलग होता है, अकेले ध्यान करना बड़ा थोड़ा सा करना है लेकिन फिर अच्छे से भीतर गहराईये में जाने के लिए प्यागोडा या सेंटर पर जाना होता है त्थीक दनेवाद गुरुजी इसमें अश्मीन पुझ्रे मारा एक्सेलेंट भी करवा सकता है क्या कि जान भी ले सकता है कि किसी को विपश्णा करने से रोकने के लिए भी कर सकता है अब मार ऐसा है कि ध्यान में वह बाधा पहुंचाता है बस इतना कर सकता है बाकि वह मार नहीं सकता यदि हम पहचानते हैं उसको कि यह मार है तो वह मार नहीं सकता एक्सिडंट वगरे अने किसी कार्णों से होते हैं या कोई यक्ष लोग होते हैं या दूसरे चंड सुभाव के होते हैं वे लोग करवाते हुंगे लेकिन हम उसके बारे में नहीं जाने गे मार जो हुता है केवल ध् Frame वालों को परिशान करता है कि यह ध्यान न करें कैसे भी यह निर्वान की तरफ न जाए यह जो छे इंद्रिया है उसी में उल्जा रहे यही उसका काम है जी वेकानन बुर्रे गुरुजिया जो पोसत है आप्टरनून और युणिंग को काली चाय ले सकते हैं काली चाय और फलो का रस यह ले सकते हैं शहाद ले सकते हैं वह पोसत के दिन यह सब चलता है कि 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 किसी ने पूछा है कि I want to know about the shivali बनते और क्या मात्व है वह बड़े पुन्ने शाली थे अपने पुन्ने के कर्म के कारण जैसे कहीं यात्रा करनी रहती है जैसे पांसो भिक्षू के रेगी स्थान में की जंगल में जा रहे तब भगवान कहते थे यह शिवली भिक्षू को साथ ले चलना तब खाने के पीने की भोजन की की कमी नहीं पढ़ सक्थId? क्योंकि वो उनके पुर्वकर्म के कारण ऐसा उनको मिलता था और क्योंकि पुर्वकर्मर में उन्होंने प्रत्य बुद्ध को अगभिकी का दान दिया था उसक mortality कारण उनको कभी भी भोजन की कमी नहीं पड़ी इसलिए भगवान हमेशा ऐसे किसी निर्जन स्थान में या कई जहां संभावना नहीं दिखती थी तब भगवान शिवली भंतिजी को भेशते तो बाकी कुछ नहीं है हमने हमने भी वैसे दान वगरे करना चाहिए खाने पिने की वस्तों का दान करना चाहिए बिल्कुल भगवान भोजन के लिए और भिक्षा नहीं दी नहीं मिलने दी तो उस कर्मा का उसको भोगना ही पड़ेगा मार को भी दुर्गती देखने ही पड़ते है वो दुर्गती के दिल गुरु जी हम यह बोल सकते कि मार की जो आयू रहती है काफी लंबी रहती है और हम यह भी बोल सकते कि जो मारा होगा जो पड़वान गुद्ध को इसने देखा होगा वह अभी भी जिन्दा होगा बिल्कुल लेकिन जब वो मृत्तु आएगी क्योंकि वो भी मार देवता है वो मरेगा तो नरक में जाता है फिर देवता लोग भी मरते तो नीचे की योनी में जाते तो उसने जो अप उनने किया है बुद्ध के साथ तो वो उसका जब फल आएगा तब उसको भूगना ही पड़ेगा ओके और किसी कुछ प्रश्ण एक लड़की है वो पुछती है कि मैं हमेशा कंफ्यूज रहती हूं क्या करो लड़किया हमेशा कंफ्यूज रहती है लोड़ाउट प्रशन आया मेरा लड़की है वो प्रश्ण पुछती कि मैं हमेशा कंफ्यूज रहती हूं क्या करूं कि कुछ मेंखल से 25 से 27 की बीच में होना चाहिए पहले तो निश्चित कर ले कि उसको करना क्या है एक दो अगर शिविर नहीं की है तो पहले एक हाद दो शिविर कर ले ताकि क्लारीटी थोड़ी सी आ सारे लोग कंफ्यूज है कि हमें एक्जैटली क्या करना है और क्या नहीं करना है के वल उसने तब बोले कि वे अधिकांश लोग कंफ्यूज रहते हैं तो शिविर कर ले थोड़ी सी प्रग्य आ जाए थोड़ा सा ज्ञान आ जाए और फिर डिसाइट कर ले कि हमको एक्जै हमें उस्तर के लिए भगवान के जितने भी वचन है सभी महत्व पुर्ण है ऑखतने जैसे पहला ये सूत्र कहा गिंती नहीं इतने देवता शूतापन्न और आरंति ये महत्तपुर्ण है वो सूत्र कहा पुद्ध वचन है वो पूर्णाता त्रिपिटक है और बुद्ध वचन को जानना नितान तावशिकता है बगवान ने स्वयम बताया है जब बुद्ध वचन नहीं रहते हैं तो सारा लोग अंधकार में डूब जाता है और ये दी प्रकाश चाहिए तो बुद्ध वचनों की आवश्चेकता है तो बुद्ध वचन वो त्रिपिटक में है इसलिए त्रिपिटक का महत्व है ये शमत और शमत ध्यान और विपशन ध्यान में क्या अंदर है शमत का अरत है चित्तों को शांत करना इसलिए वो समत बोलते है एकागर करना विक्षित रहता है उसको शांत करना एकागर करना इसलिए समत बोलते है तो ये ध्यान है और विपशन ऐसा है कि जो चित्त के वि करना है वो विपश्णा कराती है समत और विपश्णा दो अलग-अलग शब्द है कैसे अभ्यास करना पड़ता है अपने आप कोई चीज नहीं होती आपको थाटलेस्ट बनने के लिए खूब आनापान सत्य का अभ्यास करना होगा थोड़ा सा समय देना होगा हम चाहेंगे कि कि एकी दिन में थाटलेस हो जाए ऐसी कोई बात नहीं है दस वर्ष कोई देता है तो दस वी कक्षा पास करता है तो थाटलेस्ट बनने के लिए भी आपको कुछ समय देना होगा और अभ्यास करना होगा उसी लड़की के प्रश्ण है कि फिलिंग एन इमोशन एकी है क्या काम करते हैं कि यह सारा फिलिंग इमोशन कैसे काम करते हैं यह जानने के लिए आपको भी प्रश्णा करनी होगी उसमें सारी चीज़ें आती है कि आप करें कि और कुछ और किसे कुछ प्रश्णा शायद नहीं है चीरांग तेठ्था तू बुद्ध सासनंग चीरांग तेठ्था तू बुद्ध सासनंग चीरांग तेठ्था तू बुद्ध सासनंग सादू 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 सीमा थूल जी पूल जी प्रणाम गुरू जी मैंने आना पान करती हूं तो बिल्कुल भी चित्त शांतनी होता है शरीर में भी खुजली होगी कुछ ना कुछ परिशानिया सहन करनी पड़ती है पर अगर बुद्धानुसती चैंटिंग में करती हो तो बहुत अच्छा ध्यान होता है तो मैंने क्या क चाइए जो आपको बेडेशच करिये ओर पिस तरह का तकलीव होता है ऊसको मृणस जाना चाहिए और उसकी सबसें फिर आप ने जीसे कुरूजी ने बता है कि चालीस पर स्थान है उस इस साब से आपने काम करना चाहिए ना तो Д sura even भी नहीं ठीक से है कि बहुत ही तकलीफ मैसूस करती हूं जब भी करना चाहती हूं पर बुद्धानुसती चैन्टिंग में बहुत अच्छा फिल होता है और अच्छे से आधा वोन घंडा तो भी बैठ जाती हूं जी अच्छा आपको उतनी तो जागुरुता है कि आपको कुछ मिनिट्स तक क आपको वह सब फिल हो रहा है आप अंडर्स्टेर कर पा रहे हैं उसी को उसी स्टेंग को थोड़ा सापको थोड़ासा अभी बढ़ाने का है वह सब तक लीप आती रहती है दिरे दिरे वह निकल जाएंगी और जिसे आपने बुला कि बुद्धानुसती धंवानुसती संग और कोशिश करें कि दीगम वा अससंतो दीगम अससामी ती पजाना आती मतलब जब मैं दिरको स्वास ले रहा हूँ या ले रही हूँ और छोड़ रही हूँ तो उसके तरह ध्यान कॉंसल्टेट करें जो नॉर्मल बृत रहता है उसको थोड़ा सा स्पीड अप करें और ए खुआ तरह प्रप्राइब करना में कॉण्धि, आप मुझे बाद में मेरा नंबर है यहां आप में भाद में कॉल करें तो मैं फिर आपको इसको बार में और डिटेल स्वें बता तूंगा झाल तो मैं थैंक्यू वंथे, वूपत्टें थादू थादू आप प्दी जी जी I saw the video of teaching Burmese quick relaxation technique is it also counted in the प्पशनाप यह वो भी समयदनाव के उपर देखने के लिए और माइन को relaxation करने के लिए है वो बिल्कुल तो आपने अने अधर पॉश्ट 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 नाओ और किसे कुछ प्रश्न है मेरे लिए तो कि मुझे आज गुजराज चाना है ओके जिन थैंक यू ब्लेसिंग सोई कुछ मैंने वीडियो डाला हुआ है एक लड़की और भवान-बुद्ध का समवाध है डेथ के उपर आप जरूर उसको देखे और डेथ का करने के लिए वान-बुद्ध ने उसमें बोला है स्टोरी में तो वह काफी यूसफुल रहेंगी कि मुझे काफी सालों से मैं भी प्रैक्टिस कर रहा हूं उससे आपका मन बहुत जल्दी समाईत हो जाता है और आपको कुछ नेगेटिव टॉट्स भी नहीं आते और आपक जाता है कि उसमें एक एक अंडरस्टैनिंग और एक मैचुरिटी माइंड की वह जदा बढ़ जाती है वह आप विस्दम का जो चैनल है उस पे ढाला हुआ है थोड़ से एनिमेशन भी उसमें डाला है तो आपको एक बिटर अंडरस्टैनिंग के लिए और पर इंग्लिश हुआ यह